एक सवाल की स्मार्ट जवाब ने भारत की मानुशी छिल्लर को महज 20 साल की उम्र में मिस वर्ड 2017 बना दिया पता है सवाल जवाब क्या था ग्रेंड फिनेले के टॉफ फाइफ कंटेस्टेंड में जगए बनाने के बाद मानुशी से सवाल पूछा गया कि आपको कौन सा प्रोफेशन ऐसा लगता है जिसके लिए सबसे ज़्यादा सेलरी दी जानी चाहिए और क्यों मानुशी ने जवाब दिया मुझे लगता है कि मान को सबसे ज़्यादा सम्मान दिया जाना चाहिए ऐसा इसलिए होना चाहिए क्योंकि मां हर बच्चे को लार, दुलार, प्यार और सम्मान देती है मेरी मां मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी पिर्णा है उन्हें सबसे ज़्यादा सम्मान मिलना चाहिए मुझे लगता है सबी माएं अपने बच्चों के लिए बहुत कुछ त्याग करती है मा का काम सबसे अधिक वेतन का हकदार है जवाब खत्म होते ही हौल तालियों की गुण से गलगडा उठा एनाउंसर के वाज गुण जी कि Miss World 2017 का खिताब जाता है इंडिया को जी हाँ हर्याणा की मानुशी छिलर ने Miss World का ताज जीत कर यह प्रतिस्ठित ताज 17 साल बाद एक बार फिर भारत के नाम किया मानुशी से पहले वर्ष 2000 में पिरिंका चौपडा ने यह खिता था मेडिकल की छात्रा 20 वर्षिय मानुशी ने चीन के सान्या शहर में आयोजित हुई इस प्रतियों गिता में दुनिया के 108 देशों की सुन्दुरियों को पचाल कर यह काम्याभी हासिल की दिल्ली में पली बढ़ी मानुशी के डॉक्टर माता पिता के लिए वैचर अविश्वशनिये था जब विजेता के तौर पर उनके नाम की गोशना की गई इस घटना ने एक बात तो साबित कर दी कि अगर सपनों में दम हो और होसलों में उडान हो तो मंजिल दूर सही लेकिन मिलकर रहती है राहें जितनी भी मुश्किल भरी क्यों नहों सची लगन और जजबे के साथ कुछ भी नामुम्किन नहीं कुछ ऐसी ही कहानी है मिस इंडिया मानुशी चिललर की बचपन से मिस इंडिया बनने का अर्मान लिए मानुशी ने अपनी पढ़ाई और बाकी चीजों में कोई कसर नहीं छोड़ी मेडिकल की पढ़ाई करते करते मानुशी का सेलेक्शन मिस इंडिया के लिए हुआ वाला है लगभग 15-20 साल पहले मानुशी के परिवार को नौकरी के सिलसले में अपना गाउँ छोड़ना पड़ाता हूँ मानुशी का जन नई दिल्ली से करीब 70 किलो मीटर दूर रोहतक शहर में 14 मई 1997 को हुआ उसने अपनी पढ़ाई नई दिल्ली के सेंट थॉमस स्कूल से की वे पढ़ाई में हमेशा से अच्छी रही उसने बार्वी की परिक्षा में 96 प्रतिशत अंक अर्जित की है मानुशी के पिता मित्र बसू पेशे से DRDO में साइंटिस्ट है मानुशी की मा नीलम इंस्टिटूट अफ यूमन बिहवियर एंड अलाइट साइंसेज में निउरो केमिस्टरी की हेड अफ दे डिपार्टमेंट है बताते चलें कि कुछी पुरी डांसर मानुशी को पंजा लडाना पसंद है मानुशी फिटनेस फ्रीक है और जिम में जम कर वर्क आउट करती है एक प्रतिभाशाली कवी चित्रकार और कुछी पुरी नर्थकी मानुशी एक कार्डियक सर्जन बनना चाहती है और महिलाओं के बीच मासिक धर्म की स्वक्षता की पर्यूजना से जुड़ी हुई है पिछले एक वर्ष के अंदर मानुशी ने कई पुरुसकार जीते हैं पिछले वर्ष दिसंबर में उन्होंने मेडिकल कॉलेज में मिस कैमपस पिंसेस का खिताब अपने नाम किया उन्होंने इस वर्ष अप्रल में मिस हर्याना और जून में फेमिना मिस इंडिया का खिताब अपने नाम किया मिस इंडिया का खिताब जीतने के बाद मानुशी ने सौंदर प्रतियोगिताओं के लिए मेडिकल कॉलेज से एक वर्ष का ब्रेक लिया मानुशी उस राज्य की बेटी है जो कोख में बेटिया मारने के लिए बदनाम है इस प्रदेश में बेटियों को बचाने के लिए सरकार को बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ अभियान चलाना पड़ा वैसे हर्याना में बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ अभियान का शानदार असर दिखाई दिया इस प्रदेश में अब बेटिया बचाई जा रही है। करीब एक साल की लंबी कवायत के बाद राजिका लिंगा नुपात सुधर गया। पिछली जनगरना के अनुसार एक हजार लर्कों पर लर्कियों की संख्या हर्याना में 819 थी। लेकिन पहली बार लर्के लर्कियों का आकड़ा एक हजार लर्कों के पीछे 942 लर्कियों पर पहुच गया। चूला चौका तक सिमट कर पारंपरिक बेडियों में बंधी रहने वाले इस प्रदेश की बेटियों का डंका अब हर छेत्र में बज़रा आये। बात चाहें शिक्षा, खेल, फेशन, ग्लेमर की हो य खेलों में महिला खिलाडी अपना लुहा मनवा रही है। उलम्पिक के लिए प्रदेश की 12 महिला खिलाडियों ने क्वालिफाई किया था। भीवानी की दो बहने बविता फोगाट और पीता फोगाट की पहलवानी पर तो फिल्म बन चुकी है। ब्लॉग बस्टर फिल्म दंगल तीन ही दो बहनों के उपर है। इनके अलावा देश की महिला होकी टीम जिसने उलम्पिक के लिए क्वालिफाई किया था। में भी कप्तान वितू रानी सहित साथ खिलाडी हर्याना की थी। अब मानुशी छिलर जो ग्लैमर वर्ड का जग मगाता सितारा बन चुकी नमस्ते। और आपको कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा। नमस्ते।